हे गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं Mukund Pathak और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का next concept increasing and decreasing functions. इससे पहले भी हमने इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शंस के कुछ बेसिक क्वेश्चन को सीख लिया था क्लास। आज हम इस वीडियो में कंटिन्यू कर रहे हैं डिक्रीजिंग फंक्शंस को, क्योंकि इससे पहले वाले वीडियोस पे हमने इंक्रीजिंग फंक्शंस को सीखा था। अगर आपको एफ ऑफ एक्स आपको इंक्रीजिंग फंक्शंस में गिवन होता है तो किस तरीके से उसकी वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं, तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे क्लास कि अगर आपको f of x decreasing function में है तो आप x की वैल्यू किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं अपने इस क्वेश्चंस को। क्वेश्चन को पूरा ध्यान से देखिए, अच्छे से देखिए, समझिए, ठीक है, और वीडियो को स्किप ना कीजिए ताकि आपको कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे से समझ में आ जाए। तो गाइस यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है f of x is decreasing function, right. F of x क्या है आपका, डिक्रीजिंग फंक्शन है, और यहाँ पे आपको एफ ऑफ एक्स गिवन है two x cube minus fifteen x square minus one forty four x plus sorry minus seven. तो ये क्वेश्चन आपको गिवन है गाइस। तो अब, अब आपको क्या करना है यहाँ पे, अब आपको पहले क्या करना है, इसको इसका डिफ्रेंशिएट फाइंड आउट करना है गाइस। याद रखिए पहले क्या करना होता है आपको उसका डिफ्रेंशिएट, और यहाँ पे एफ ऑफ एक्स गिवन है तो आपको एफ डैश एक्स अप्लाई करना होता है, इसका मतलब होता है डिफ्रेंशिएट। कैसे कर सकते हो, थ्री टू ज़ा सिक्स, फर्स्ट वन थ्री टू ज़ा सिक्स, देखो पावर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं, थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स स्क्वायर, यहाँ पे पावर थ्री है तो कम हो जाएगा क्लास, तो यहाँ पे हो गया टू, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी एक्स माइनस, ये जो एक्स की वैल्यू होती है बेसिकली वन होती है, तो वन फोर्टी फोर वन ज़ा तो वन फोर्टी फोर, क्लियर। ये जो माइनस सेवन है, सेवन बेसिकली कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट क्या होता है डिफ्रेंशिएट के अंदर जीरो होता है, तो इसलिए मैं इसकी वैल्यू नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि ये वैल्यू क्या हो जाएगी zero, right guys. And next one <clears throat> हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया, कॉमन निकालो, कॉमन क्या निकलता है इसमें से सिक्स, तो यहाँ पे x square minus five x minus twenty four, clear यहाँ तक। अब आपको क्या गिवन है यहाँ पे कि जो एफ ऑफ एक्स है ये क्या है, decreasing function, f of x is decreasing function, right. तो यहाँ पे आएगा एफ डैश एक्स, ठीक है, लेस देन जीरो, तो एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या है six x square minus five x minus twenty four less than zero, तो x square minus five x minus twenty four less than zero. अब ये सिक्स कहाँ गया, सिक्स हमने जीरो से डिवाइड कर दिया, तो आंसर कितना आएगा, जीरो आएगा गाइस, राइट। अब हम इसमें क्या करेंगे, थर्ड टर्म का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, लेकिन इसको पहले प्रॉपर तरीके से सीक्वेंस करते हैं। तो x square minus five x less than twenty four, minus है तो प्लस हो जाएगा। यहाँ पे थर्ड टर्म का फॉर्मूला यूज़ करेंगे गाइस, तो यहाँ पे फाइव है तो five upon two that is means यहाँ पे हो जाएगा। कैसे कहते हैं क्लास, इससे पहले वाले वीडियो पे भी हमने देखा था, तो वन अपॉन टू लेते हैं और इंटू फाइव कर देते हैं एंड इसका होल स्क्वायर, बिकॉज यहाँ पे थर्ड टर्म का फॉर्मूला होता है one upon two into Coefficient of x, coefficient of x मतलब जो x के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है क्लास सेकंड टर्म, राइट। तो यहाँ पे फाइव है, फाइव क्या आपका x के मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो आंसर आएगा twenty five upon four. Twenty five upon four हम क्या करेंगे अब ऐड करेंगे क्लास, तो यहाँ पे आएगा x square minus five x plus twenty five upon four less than twenty four plus twenty five upon four, right. अब आपको इसका स्क्वायर रूट लेना है, तो जो फर्स्ट टर्म है क्या है, x माइनस, माइनस का साइन है यहाँ पे तो माइनस, इधर प्लस होता तो हम यहाँ पे प्लस लिखते हैं क्लास, क्लियर। Twenty five upon four है, इसका स्क्वायर रूट क्या आएगा फाइव अपॉन टू एंड इसका स्क्वायर, फिर ये लेस देन ट्वेंटी फोर फोर से नाइन्टी सिक्स प्लस ट्वेंटी फाइव तो one twenty one upon four, clear. अब हम इसका स्क्वायर रूट लेंगे क्लास, तो x minus five upon two less than minus eleven upon two, sorry minus plus दोनों आएगा यहाँ पे क्योंकि हम स्क्वायर रूट ले रहे हैं। जब स्क्वायर रूट लेते हैं तो आंसर प्लस में भी आता है और माइनस में भी आता है। तो therefore x minus five upon two less than eleven upon two और x minus five upon two more than minus eleven upon two, minus आएगा तो साइन क्या होगा, चेंज हो जाएगा क्लास। नेक्स्ट थिंग अब क्या कर सकते हैं हम, जो माइनस फाइव अपॉन टू है इसको शिफ्टेड कर देंगे, तो देयरफॉर एक्स, ठीक है, therefore x less than eleven upon two plus five upon two और x minus sorry x more than minus eleven upon two plus five upon two. तो गाइस यहाँ पे x लेस देन, ठीक है, इसको प्लस कर देंगे, डिनोमिनेटर सेम है, और इलेवन प्लस फाइव सिक्सटीन और x, ठीक है, x more than, x more than यहाँ पे टू आएगा class, minus eleven plus five कितना हो जाएगा सिक्स, माइनस सिक्स, तो x की वैल्यू आ गई है एट और x की वैल्यू आ गई है माइनस थ्री, क्लियर। तो ये वैल्यू आपको मिल जाएगी क्लास। यहाँ पे मतलब क्या है कि x क्या हो जाएगा लेस देन एट और x यहाँ पे क्या हो जाएगा मोर देन माइनस थ्री, यानी कि माइनस थ्री से मोर देन वैल्यू कितनी भी हो सकती है। तो इसका जो फाइनल आंसर आएगा क्लास वो कैसे लिखते हैं हम लोग, इन डिक्रीजिंग माइनस थ्री, ठीक है, less than x less than eight, clear. यानी कि x की वैल्यू क्या होगी एट से कम होगी और यहाँ पे माइनस थ्री क्या होगा x से ज़्यादा होगा class, right. Therefore f is in decreasing then minus three less than x less than eight.
तो ये हो गया आपका final answer in decreasing function class. ये हो गया आपका question number one complete. Question number two हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है गाइस अपने पास, देख लेते हैं, यहाँ पे मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ। F of x equals to x power four minus two x cube plus one. तो ये हो गया क्लास आपका क्वेश्चन सेम है यहाँ पे कि डिक्रीजिंग फंक्शन है। तो डिक्रीजिंग फंक्शन से क्या करेंगे, फर्स्ट वन हम इसका डिफ्रेंशिएट निकालेंगे क्लास। तो एक्स पावर फोर है तो क्या होगा, four x cube minus three x cube है तो six x square, constant number है तो जीरो, इसको ये रिमूव हो जाएगा क्लास, यहाँ से कुछ भी नहीं लेना अभी। तो अब इसमें से कॉमन लेंगे तो कॉमन क्या निकलेगा इसमें, टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। टू एक्स स्क्वायर अगर मैंने कॉमन ले लिया तो यहाँ पे टू बचेगा क्योंकि टू टू ज़ा फोर होता है क्लास। एक्स स्क्वायर मैंने ले लिया तो यहाँ पे एक्स क्यूब है तो यहाँ पे क्या बचेगा, ओनली एक्स बचेगा। फिर माइनस, ठीक है, यहाँ पे हमने एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लिया हुआ है, अब यहाँ पे टू है और यहाँ पे सिक्स है तो मतलब थ्री टाइम पे थ्री टू ज़ा सिक्स, और यहाँ पे आएगा एफ इज डिक्रीजिंग फंक्शन, तो आपको डिक्रीजिंग फंक्शन गिवन है क्लास, डिक्रीजिंग फंक्शन, तो मतलब f dash x less than zero, तो एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या है, two x square two x minus three less than zero, तो two x minus three less than zero, ये जो वैल्यू है क्लास उसको हमने इस साइड लेके आया और टू जीरो से डिवाइड कर दिया तो आंसर एक में आएगा जीरो, इसलिए सेम वैल्यू यहाँ पे आ गई है। अब क्लास माइनस थ्री इसको शिफ्टेड कर देंगे तो two x less than three, minus है तो क्या होगा प्लस, और टू मल्टीप्लिकेशन में इस साइड आएगा तो डिवाइड में, तो थ्री डिवाइड बाई टू, तो एक्स की वैल्यू क्या मिल गई हमें less than three upon two, मतलब थ्री अपॉन टू से लेस देन जाएगा तो ये नेगेटिव तक जाएगा क्लास। अब ये लेस देन कितना जाएगा ये नहीं पता, तो नेगेटिव नंबर तक जाएगा ये, तो less than x less than three upon two, तो therefore f is decreasing then minus infinite minus infinite less than x less than three upon two. तो ये हो गया क्लास सेकेंड सम भी कंप्लीट। तो चलिए क्लास इसको फटाफट आप नोट डाउन कर लीजिए, हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। चलिए क्लास हम स्टार्ट करते हैं question number three. Question number three यहाँ पे गिवन है कि f of x equals to two x cube minus fifteen x square minus eighty four x minus seven. तो बेसिकली ये गिवन है और आपको क्या करना है, इसका फर्स्ट वन डिफ्रेंशिएट करना है क्लास। तो इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शन में जितने भी क्वेश्चंस आएंगे आपको फर्स्ट वन क्या करना है, यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करना है। एंड डिफ्रेंशिएट करके क्या करना है, आपको देखना है कि ये इंक्रीजिंग फंक्शन है या डिक्रीजिंग है। अगर इंक्रीजिंग होगा तो मोर देन जीरो, अगर डिक्रीजिंग होगा तो लेस देन जीरो। सब्स्टिट्यूट करके इसकी वैल्यू को सॉल्व करना है, यानी कि एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो चलिए क्लास ये सम को भी देख लेते हैं किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका जो सोल्यूशन होगा क्लास, वो होगा एफ डैश एक्स, ठीक है। अब आपको इसका डिफ्रेंशिएट करना है, तो थ्री, टू थ्री ज़ा सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस फिफ्टीन टू ज़ा thirty x minus eighty four. अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसमें कॉमन देखना है, तो कॉमन नंबर क्या बनेगा यहाँ पे सिक्स, तो सिक्स ब्रैकेट में x square minus five x minus fourteen, right guys. अब आपको यहाँ पे जो फंक्शन है वो क्या है, आपका डिक्रीजिंग फंक्शन है, तो यहाँ पे लिखेंगे therefore f is decreasing function. जब ये डिक्रीजिंग फंक्शन मिल जाएगा क्लास, तो जो आपका डिफ्रेंशिएट वैल्यूज है वो हो जाएगा less than zero. And f dash x की वैल्यू हमने यहाँ पे फाइंड आउट की है, इसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं हम लोग, six in the bracket x square minus five x minus fourteen less than zero. Six यहाँ पे मल्टीप्लाई में क्लास इस साइड आएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो x square minus five x minus fourteen less than zero, तो ये वैल्यू मिल गई मुझे। अब हम क्या करेंगे, फोर्टीन को शिफ्टेड कर देंगे क्लास, तो therefore x square minus five x less than fourteen, clear. अब यहाँ पे हम थर्ड टर्म का फॉर्मूला यूज करेंगे क्लास, तो वैसे जो थर्ड टर्म का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, one upon two into coefficient of x, तो कोएफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है यहाँ पे फाइव है, तो यहाँ पे लिखेंगे फाइव एंड इसका होल स्क्वायर। अब इसका सॉल्व करेंगे क्लास, तो आंसर कितना आएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर। ये आपको करना नहीं है कहीं पे भी, मैं आपको सिर्फ एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि किस तरीके से हम ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर को ऐड कर सकते हैं। मतलब जो ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर आएगा क्लास वो कहाँ से आएगा और कैसे आएगा, क्लियर। ये बेसिकली थर्ड टर्म का फॉर्मूला है, या तो उसको हम बोलते हैं फार्मूला मेथड, ठीक है। तो ये बेसिकली मैथ्स में था ये टेंथ के, तो फार्मूला मेथड। अब आपको twenty five upon four add करना है, मतलब x square minus five x plus twenty five upon four less than fourteen plus twenty five upon four. अब गाइस इसको कन्वर्ट कर देना है होल स्क्वायर के फॉर्मूलाज में। तो यहाँ पे जो फर्स्ट टर्म होगा क्लास वो है x, फिर द साइन कौन सा है माइनस ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर मतलब फाइव अपॉन टू, राइट। और यहाँ पे लेस देन फोर्टीन फोर सा करेंगे क्लास, फोर्टीन फोर सा होता है fifty six, fifty six plus twenty five, fifty six plus twenty five करेंगे क्लास तो आंसर आएगा seventy, eighty one, eighty one upon four. इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो x minus five upon two less than eighty one upon four का स्क्वायर रूट लेंगे तो नाइन अपॉन टू, बट यहाँ पे प्लस और माइनस में आएगा क्लास, तो therefore x minus five upon two less than nine upon two, और इसको टू टाइम्स और करेंगे क्लास क्योंकि यहाँ पे टू टाइम्स साइन आ गया है, एक प्लस है और एक माइनस है, तो x minus five upon two less than minus nine upon two.
क्लियर? तो therefore x less than nine upon two plus five upon two और x less than minus nine upon two plus five upon two. तो गाइस यहाँ पे आंसर आएगा less than nine plus five तो फोर्टीन अपॉन टू और x less than upon में टू होगा class, minus nine plus five करेंगे तो आंसर आएगा माइनस फोर, इसको डिवाइड करने पे आएगा आंसर सेवन और माइनस टू। क्लियर क्लास? ये आपको वैल्यू मिल गई है x की। अब हम इसका फाइनल आंसर लिखेंगे क्लास, तो that is means कि x क्या होगा, लेस देन सेवन होगा और x क्या होगा, मोर देन माइनस टू होगा, क्योंकि माइनस का साइन आया तो साइन चेंज हो जाता है। और जब इसका फाइनल आंसर देखेंगे तो f is decreasing then minus two less than x less than seven. तो गाइस ये जो पार्ट था इसको मैंने क्या किया, अपोजिट कर दिया पूरा, तो माइनस टू को इधर लिख दिया, ये जो मोर देन का साइन था वो लेस देन, यानी कि ये देखो इसका मुंह कहाँ पे खुला हुआ है, एक्स की साइड खुला हुआ है, राइट। तो यहाँ पे भी देखो इसका मुंह कहाँ खुला हुआ है, एक्स के साइड, मतलब आप ऐसा भी लिख सकते हो और ऐसा भी लिख सकते हो। तो गाइस ये हो गया कंप्लीट सोल्यूशन डिक्रीजिंग फंक्शन का, यानी कि जो आपका 4.2 का एक्सरसाइज है कॉमर्स सेक्शंस में ये कंप्लीट हो गया गाइस। तो गाइस यहाँ तक ही करना है आपको 4.2 में, इसके बाद आपका 4.3 स्टार्ट हो जाएगा। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे 4.3 के एक्सरसाइज के साथ। I hope guys ये जो कॉन्सेप्ट था ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ या चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चलिए गाइस मिलते हैं हम 4.3 के एक्सरसाइज में, बने रहिए चैनल पे।